No way.
नमस्कार, मैं हूं अमित और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel DreamCT tutor. तो DreamCT tutor में आपका स्वागत है। तो आज की जो हमारी टॉपिक है वो भी सीजीआई के ही ऊपर में है। तो ये भी विदाउट plugins ही मैं बताने वाला हूँ कि किस तरह से After Effects में आप बिना plugins के बना सकते हो एडवर्टीजमेंट, वो भी थ्री डी ऑब्जेक्ट्स को लेकर। तो आज मैं दिखाने वाला हूँ कि हेडफोन जो हम लोग यूज़ करते हैं उसको हम लोग किस तरह से एडवर्टीजमेंट में ले सकते हैं। And then most important thing is कि अगर आपको सीखनी है Illustrator, Photoshop, Premiere Pro, Substance Painter, Blender and then After Effects, तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हो। तो सारी चीज़ें वहाँ पे अवेलेबल है एंड then आप बहुत कुछ सीख सकते हो इसमें से। तो चलिए चलते हैं सीधा अपने कंप्यूटर में एंड then देखते हैं कि किस तरह से हम लोग थ्री डी एडवर्टीजमेंट किस तरह से बना सकते हैं After Effects में, वो भी विदाउट plugins, राइट। तो चलिए सीधा चलते हैं कंप्यूटर पे। तो सिंपल सा फर्स्ट आपको न्यू कॉम्पोजिशन में जाना है। तो आप क्लिक करो न्यू कॉम्पोजिशन में एंड then यहाँ पे कुछ कॉम्प का नाम रख दो। फॉर एग्जांपल मैं रख देता हूँ हेडफोन, फाइन। तो मैंने कुछ भी एक नाम रख दिया यहाँ पे, जो जिसके बारे में भी आपको एडवर्टीज़मेंट बनानी है तो उसके बारे में आप यहाँ पे लिख लो। उसके बाद आपको चले जाना है कि आपको फाइल साइज़ कौन से रखने हैं। तो मैं यहाँ पे nineteen twenty thousand eighty P रखता हूँ। एंड then आपको चले जाना है थ्री डी रेंडर में एंड then make sure कि आपका जो सॉफ्टवेयर है वो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव वर्जन होने चाहिए, जो लेटेस्ट है हमारे After Effects के। एंड then render setting में मेक श्योर कि एडवांस थ्री डी होने चाहिए, राइट। एंड then उसके बाद आप यहाँ पे जो भी आपको जितने भी साइज़ आपको चाहिए होंगे आप ले लेना आपने। तो यहाँ पे आप जाके देख सकते हो कि आपके कॉम के साइज़ क्या चाहिए। तो मैं फ्रेम रेट थर्टी रखता हूँ, फुल रखता हूँ। एंड then यहाँ पे मैं कम कर देता हूँ, इसी चीज़ को मैं ले लेता हूँ, लाइक फिफ्टीन सेकेंड्स के लिए मैं बना रहा हूँ तो टेन टू फिफ्टीन सेकेंड्स काफ़ी होते हैं एडवर्टीज़मेंट के लिए। आप चाहो तो और भी कुछ एलिमेंट ऐड करके इसको स्ट्रेच कर सकते हो, बट मैं रखता हूँ fifteen seconds, right. And then hit on okay button. तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरे पास कॉम्प आ चुके हैं कुछ ऐसे। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं लेकर आ जाता हूँ अपने हेडफोन को। तो जिसके भी ऊपर आप एडवर्टीज़मेंट बना रहे हो तो आप थ्री डी एलिमेंट डाउनलोड कर सकते हो, या I mean three D models को आप डाउनलोड कर सकते हो। तो आपको चले जाना है स्केच फैब में एंड then यहाँ पे आप सर्च कर लो। जैसे कि मैंने यहाँ पे कुछ हेडफोन्स मैंने ले रखे हैं तो आपको भी सर्च कर लेने हैं। लाइक बोस हेडफोन मैंने रख लिया है यहाँ पे, तो मैंने बोस के हेडफोन को मैंने सेलेक्ट किया है, आप देख सकते हो। तो मैं इसी मॉडल के ऊपर आज मैं वर्क करने वाला हूँ जो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, राइट। स्क्रॉल करो तो स्पेशल thanks तो बनते हैं इनको, क्रिस्टी एच एस यू को, ओके। एंड then download पे क्लिक करो।
एंड then यहाँ पे जाकर आप ले लेना जी एल बी। तो मैं यहाँ पे जी एल बी के टू के वाले जो फाइल है मैं उसको मैं सेलेक्ट करके डाउनलोड कर लेता हूँ। तो सबसे फर्स्ट आपको ये काम तो कर लेना है कि आपको अपने प्रोडक्ट को डाउनलोड कर लेना है, राइट। I mean जो भी अपने थ्री डी मॉडल्स हैं उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड हो जाने के बाद आपको एक काम और भी करना है कि आप पॉली हेवन में जाकर एच डी आर आप ले लो, राइट। तो कोई भी आप एच डी आर यहाँ से पिक कर सकते हो, आउटडोर भी ले सकते हो, इंडोर भी ले सकते हो। तो आप रिफ्लेक्शन के लिए कोई भी आप एच डी आर यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। जो मेरा मॉडल है उसको मैं लेके आ जाता हूँ सीधा यहाँ पे, ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ अपने मॉडल को। And then most important thing is कि जब भी आप मॉडल डाउनलोड कर रहे हो, I mean import कर रहे हो, तो यहाँ पे मेक कॉम साइज़ आपको ले लेने हैं and then hit on okay button. उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे हेडफोन आ चुके हैं, मैं यहाँ पे एस प्रेस कर देता हूँ। तो S is for scale and then थोड़े से बड़े साइज़ में आप ले लो, जितने बड़े मुझे चाहिए होंगे आप उतने बड़े साइज़ में लेकर आ सकते हो। तो मैं चाहता हूँ कि मेरे कॉम्प के पे फिट हो जाए कुछ इस तरह से, ओके। एंड then मैं इसमें भी कोई कलर फिल करना चाहता हूँ जो बैकग्राउंड में कलर होने चाहिए, तो मैं थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में फ्लैट कलर ले रहा हूँ। तो राइट क्लिक करता हूँ, मैं न्यू में जाता हूँ एंड then यहाँ से मैं सॉलिड ले लेता हूँ, राइट। मैं चाहता हूँ कि सिमिलर काइंड ऑफ कलर होने चाहिए यहाँ पे, तो मैं थोड़ा सा ब्राइट कलर देख कर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पिक कर लेता हूँ जैसा भी मुझे चाहिए। थोड़े से ब्राइट कलर को मैं पिक कर लेता हूँ, वाइट कलर नहीं चाहिए होंगे, थोड़े से light and then hit on okay button. See, तो सिमिलर काइंड ऑफ कलर मैंने रख लिया जैसे मेरे हेडफोन के थे। Now after that इसको आपको सबसे नीचे में रख लेना है यहाँ पे। सी, तो सिमिलर काइंड ऑफ कलर आपको मिल गए हैं, जैसे आपके प्रोडक्ट है उसी काइंड के उसी तरह की है यहाँ पे। अब आपको करना क्या है, ये होने के बाद मैं चाहता हूँ कि आ, तो ये भी हमारे पास ऐसे आ चुके हैं। अब मैं चाहता हूँ यहाँ पे कि मैं थोड़ा एनिमेट करना चाहता हूँ अपने इस प्रोडक्ट को, बट मुझे यहाँ पे एनवायरनमेंट लाइट भी ऐड करने हैं, राइट। तो फर्स्ट राइट क्लिक करो, तो यहाँ पे आपको न्यू में जाने हैं एंड then यहाँ न्यू में जाकर आपको ले लेना है लाइट एंड then light आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है environment light and then cast shadow जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। इसको आप चेक कर लेना एंड then okay को क्लिक कर दो। तो यहाँ पे आपके आ चुके हैं environment light and then already मैंने एच डी आर मैंने इमेज यहाँ पे ले रखा है। तो आपको क्या करना है, इस एच डी आर को जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप करने हैं। तो मैंने क्या किया, एच डी आर को मैं यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ। सी, कुछ ऐसा मेरे पास आ चुका है एंड then environment में जाकर मैं पिक कर लेता हूँ इस इमेज को। तो आप देख सकते हो उसके रिफ्लेक्शन मेरे पास आ चुके हैं, मेरे हेडफोन के ऊपर आ रहे हैं यहाँ पे रिफ्लेक्शन, ओके। तो कुछ ऐसा मुझे चाहिए, राइट। अब मैं क्या करूँगा, इसको एनिमेट करना है, मेरे जो प्रोडक्ट है उसको मुझे एनिमेट करना है, राइट। तो मैं क्या करूँगा, सबसे फर्स्ट एनिमेट करने के लिए मैं थोड़े से प्रोडक्ट जो मेरे हैं यहाँ पे बॉस वाले उसको मैं क्लिक करता हूँ एंड then S press कर देता हूँ। I mean S भी कर सकते हो, स्केल थोड़े से साइज़ को इंक्रीज़ कर देता हूँ, राइट, ऐसे जैसे मुझे लेने हैं। तो मैं क्या करता हूँ, थोड़े से बड़े साइज़ में रखता हूँ, इतना काफ़ी है, ट्वेंटी फाइव इवन दो थर्टी थ्री तो थर्टी थ्री साइज़ में मैंने रखता हूँ अपने कॉम्प को। एंड then थोड़े से और इंक्रीज़ कर देता हूँ। सी ओके तो कुछ इस तरह से मैंने अपने प्रोडक्ट को रखा हुआ है। छोटे साइज़ में थोड़े से। Now it's look better see okay अब मुझे इसको एनिमेट करने हैं तो मैं क्या करूँगा, सबसे फर्स्ट आर प्रेस कर दो फॉर रोटेशन एंड then मैं जेड रोटेशन ले लेता हूँ। तो स्टार्टिंग में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं जेड रोटेशन ले लेता हूँ एंड then यहाँ पे आप चले जाओ थ्री सेकेंड्स या टू सेकेंड, इसको थोड़ा सा मैं रोटेट कर देता हूँ ऐसे, सी राइट, इतना आप देख सकते हो, सी ओके। एंड then इसी एनिमेशन को थोड़े से और स्ट्रेच कर देता हूँ, टू के जगह फोर, सी कुछ ऐसा। तो आप देख सकते हो मेरा फर्स्ट एनिमेशन कुछ इस तरह से है। फर्स्ट मैंने या ऐसे मैंने एनिमेट कर दिया है, फर्स्ट पोज हो गया मेरा यहाँ पे। Okay, again select all, right click and then मैं इसको प्री कॉम्प बना देता हूँ, राइट। यहाँ पे जाकर आप प्री कॉम्प बना दो। तो यहाँ पे एक कॉम्प आ चुका है, जैसे प्री कॉम्प मैंने बनाया हुआ है। तो आप देख सकते हो प्री कॉम्प आ चुके हैं यहाँ से यहाँ। फर्स्ट हमारा एनिमेशन कुछ यहाँ से फोर सेकेंड तक ही रहेंगे। तो फोर सेकेंड के लिए मैं इसको कम कर देता हूँ, यहाँ तक ही रखता हूँ। उसके बाद मेरा आएगा डिफरेंट इमेज, राइट। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे प्री कॉम्प को एक कंट्रोल डी करके एक और कॉपी बना लेता हूँ एंड then इसे मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ, प्री कॉम्प टू। अब यहाँ से प्री कॉम्प टू को मैं क्या करूँगा, यहाँ से मेरा एनिमेशन थोड़ा डिफरेंट होंगे, राइट। तो मैं क्या करूँगा, इसको फिर से सेलेक्ट कर लेता हूँ या डबल क्लिक कर दो एंड then इसके अंदर में जो मेरा एनिमेशन रहेगा वो मैं चेंज कर दूंगा। देखो कभी भी कंट्रोल डी आपको यहाँ नहीं करना है, आपको जब भी कंट्रोल डी करना है लेयर्स में नहीं करने हैं, ओके। जब भी आपको करने हैं आपको यहाँ पे प्रोजेक्ट में ही कंट्रोल डी करोगे, नहीं तो फिर सारे एनिमेशन चेंज हो जाएंगे, ओके। <clears throat> अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं जाता हूँ, जो मैंने एनिमेशन किया था यहाँ से मैं उसको रिमूव करके फिर दूसरा एनिमेशन ले लेता हूँ। तो बॉस में चले जाओ एंड then यहाँ पे मैं जाकर डिलीट कर देता हूँ इस चीज़ को, राइट। अब मैं इसके एंगल को चेंज कर देता हूँ। तो मैं फिर से रोटेशन में आता हूँ, थोड़ी सी रोटेशन ऐसे, मैं इसको थोड़ा सा रोटेशन देना चाहता हूँ यहाँ से, राइट। रोटेशन किस डायरेक्शन में, नॉट लाइक दिस. तो यहाँ पे मैं रख देता हूँ जेड रोटेशन को, क्लिक, फोर सेकेंड में जाने हैं एंड then थोड़ा सा ये रोटेशन इस तरफ हो जाएगा, ज़्यादा नहीं, बहुत ज़्यादा नहीं, because मुझे थोड़ा स्लो ही रहना है यहाँ पे। तो मेरे पास टू कॉम्प्स हो गए हैं, comp one comp two. Again एक और मैं क्लिक कर देता हूँ, I mean create करता हूँ कॉम्प नंबर थ्री, इसे भी जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया यहाँ पे थर्ड नंबर कॉम्प। थोड़ा सा मैं रिड्यूस कर देता हूँ टाइम एंड then यहाँ से यहाँ पे रख देता हूँ, राइट, कुछ ऐसा, फाइन सी। एंड then उसके बाद मेरा यहाँ से दूसरा मेरा एनिमेशन मैं चाहता हूँ स्टार्ट करूँ, तो अगेन डबल क्लिक करो एंड then दूसरे एनिमेशन के लिए मैं फिर से जाता हूँ यहाँ पे ट्रांसफॉर्म में एंड then delete कर दो, जो आपने एनिमेशन बनाया था उसको फर्स्ट डिलीट करो। एंड then यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, बॉस को थोड़ा सा रोटेट कर देता हूँ इस डायरेक्शन में, सी, ओके। एंड then इसकी एनिमेशन कुछ ऐसे होंगे, फाइन, जैसा मुझे चाहिए। तो थोड़ा सा फर्स्ट मैं इसको स्केल कर देता हूँ, थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ मैं, या तो फर्स्ट मैं यहाँ पे रख देता हूँ एंड then position को क्लिक करता हूँ, right, and then four second में जाकर इसके पोजीशन को थोड़ा ऊपर कर देता हूँ, सी, यहाँ पे थोड़े से सेंटर में लेके आ जाओ, अच्छे दिखेंगे बॉस, राइट। आप देख सकते हो इसके भी एनिमेशन। और एक काम कर सकते हो आप, जब आप एनिमेट कर रहे हो ना तो साथ साथ एक एनिमेशन और भी कर लेना आप, बहुत ही बढ़िया दिखने वाले हैं, राइट। आपको करना क्या है, एनवायरनमेंट में चले जाओ एंड then यहाँ पे भी आपको क्लिक कर देना है, राइट। ट्रांसफॉर्म में चले जाओ एनवायरनमेंट के, okay, and then first click कर दो एक्स एंड वाई दोनों को, चले जाना यहाँ से यहाँ फोर सेकेंड्स में एंड then आप चाहो तो इसको थोड़ा सा चेंज करो, राइट। दोनों के पोजीशन चेंज करोगे तो इसके ऊपर उसके इफ़ेक्ट्स दिखाई देंगे आपको, ओके सी। तो थोड़ा सा चेंज कर दो, बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है यहाँ पे, तो थोड़े बहुत आप चेंज कर सकते हो डायरेक्शन वगैरह, तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं यहाँ से, सी, ओके। तो एनवायरनमेंट लाइट को भी आप ना चेंज कर सकते हो, पोजीशन इधर से उधर लेके जा सकते हो, सी। अभी मैं दिखा देता हूँ कि अगर एनवायरनमेंट लाइट को थोड़ा सा चेंज करोगे तो आपको एक शाइनिंग काइंड ऑफ कर सकते हो, बट मेरा जो मॉडल है वो कंप्लीट मैट फिनिश है तो वो शाइनिंग क्रिएट नहीं होंगे, लेकिन हाँ आपको लाइट के पोजीशन चेंज होते हुए दिखाई देंगे यहाँ पे, सी। सो आप देख सकते हो camera number one, camera in the sense view port number one, view एक फर्स्ट व्यू मेरा चल रहा है यहाँ पे, सेकेंड व्यू कुछ ऐसा हो गया, And then here is my third view and then last one मैं दे देता हूँ यहाँ पे एक और व्यू, राइट। तो कंट्रोल एस करो, सेव करो फर्स्ट, एंड then फिर से मैं क्या करता हूँ, जो लास्ट कॉम्प है उसकी भी कंट्रोल डी कर दो, डुप्लीकेट, ओके। एंड then यहाँ पे मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ। सी, इसको भी थोड़ा छोटा कर दो आप एंड then move कर दो, because ये मेरा लास्ट कॉम्प का एनिमेशन है, तो मैं यहाँ से यहाँ तक ही चाहता हूँ बनाने के लिए, तो डबल क्लिक करो, ओके। एंड then again से मैं क्या करूँगा, सबसे फर्स्ट मैं इसको स्केल कर देता हूँ। तो मैं जाता हूँ बॉस पे एंड then first delete कर दो, सारे कुछ नहीं चाहिए मुझे, तो ट्रांसफॉर्म में जाओ एंड then delete कर दो यहाँ से, राइट। स्केल कर देता हूँ सबसे फर्स्ट छोटे से साइज़ में, मुझे इतने बड़े साइज़ नहीं चाहिए। तो यहाँ पे मेरे पास आ चुका है मेरे हेडफोन, इतने बड़े साइज़ काफ़ी हैं, थोड़े से ऊपर रख दो आप। हेडफोन को मैं यहाँ पे रखता हूँ, थोड़ा सा एनिमेट करना है तो मैं क्या करता हूँ, इसको ज़ीरो कर देता हूँ अगेन, सी कुछ ऐसा, ऐसे ही मुझे चाहिए एक्चुअली थोड़े से साइज़ में। एंड then मैं एक दो एलिमेंट और भी यहाँ पे ऐड करूँगा। तो फर्स्ट मैं यहाँ पे लेके आ गया हेडफोन को जहाँ पे है। Now after that I want to make something, कुछ मैं बनाना चाहता हूँ यहाँ पे एक और भी चीज़। मैं क्या करता हूँ, सिंपल सा, ये तो एनिमेट हो गया, लास्ट एनिमेशन चल रहे हैं मेरे यहाँ पे, तो मैं स्टार्टिंग में जाता हूँ एंड then यहाँ पे मैं जाकर क्या करता हूँ, एक एलिप्टिकल शेप ड्रॉ कर देता हूँ, शिफ्ट एंड then drag कर दो ऐसे, राइट। तो ये मैंने ले रखा है यहाँ पे, इस पर भी मुझे कोई कलर नहीं चाहिए तो मैं क्लिक करके मैं नन कर देता हूँ, बट यहाँ पे I mean stroke नहीं चाहिए, फिल कलर चाहिए होंगे मुझे, तो फिल पे जाता हूँ मैं एंड then यहाँ पे फिल पे आप कलर ले लो, राइट, कोई भी कलर चलेगा फिल पे इसके ऊपर, ओके। तो मैं चाहता हूँ इसके ऊपर कलर लेने के लिए, तो सेम काइंड ऑफ कलर आप ले सकते हो, थोड़ा सा डार्क में ले सकते हो, राइट, ऐसा, फाइन। तो ये मेरे मैंने बना दिया यहाँ पे, इसकी साइज़ थोड़ी सी इंक्रीज़ कर दो आप, थोड़े से इतने बड़े साइज़ काफ़ी है। एंड then मैं क्या करूँगा, इस एलिप्टिकल शेप को ना थ्री डी में कन्वर्ट कर दूंगा, ओके, because of कि मैं क्या, क्या करने वाला हूँ, थ्री डी में कन्वर्ट करने के बाद आप आ जाओ यहाँ पे उसके ज्योमेट्री ऑप्शन में आ चले जाओ, थोड़ा सा डेप्थ क्रिएट कर दो एक्सट्रूड के, एंड then यहाँ पे रोटेट कर दो, right, and then double click करो फर्स्ट, क्योंकि इस शेप का मुझे जो एंकर पॉइंट है यहाँ पे है, तो मैं control and then double click करता हूँ, राइट। सेंटर में मुझे चाहिए अपने एंकर पॉइंट को, and then after that rotate कर दो। सी मेरे को रोटेशन कुछ ऐसे नहीं चाहिए, मुझे रोटेशन ऐसे चाहिए, फाइन। तो मैं ले लेता हूँ यहाँ पे रोटेशन 90 डिग्री, फाइन, कुछ ऐसे ही, या फिर माइनस नाइन्टी आप ले सकते हो, तो माइनस नाइन्टी ले लेता हूँ because ये मुझे ऊपर की तरफ चाहिए होंगे। अब उसके बाद आप आ जाओ यहाँ पे ज्योमेट्री में, थोड़ा सा इसके डेप्थ बढ़ा दो, ओके, तो एक्सट्रूड डेप्थ जो है मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ले लिया यहाँ पे कुछ ऐसे, एंड then move कर दो जहाँ पे भी आपको चाहिए होंगे, राइट। एंकर आपको सिलेक्ट नहीं करने हैं, मूव टूल पे जाओ, यहाँ पे चले जाओ एंड then यहाँ पे आप ले लो जहाँ पे भी आपको चाहिए होंगे, राइट। कुछ ऐसा मैं रख देता हूँ एंड then इसकी साइज़ भी आप चाहो तो इंक्रीज़ कर दो, तो मैं स्केल करके थोड़े से बड़े साइज़ में मैं ले लेता हूँ, राइट, कुछ ऐसे, फाइन। तो कुछ ऐसा मैंने ले लिया जहाँ पे प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर वो मुझे दिखाई देने चाहिए, थोड़े से ऊपर ले लो आप कुछ ऐसा। एंड then इसको मेटलिक भी कर सकते हो आप। आपको करना क्या है, मटेरियल ऑप्शन में चले जाओ एंड then यहाँ पे आप स्पेकुलर को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दो, सी। तो now it's look like a complete metallic kind of, but product आपके थोड़ा सा ऐसे हैं तो थोड़ा सा आपको ऐसे कुछ कलर आपको लेने हैं। एंड then मैं चाहता हूँ यहाँ पे एडवांस में जाकर रेंडर, because of कि मुझे शेडो जैसे कुछ चाहिए होंगे तो आप ले सकते हो ऐसे, ओके। एंड then ये हो जाने के बाद मुझे यहाँ पे लाइट चाहिए होगा, तो आप इन्वायरमेंट लाइट में आ जाओ, because मैंने रोटेट किया था इन्वायरमेंट लाइट को, तो आप यहाँ से जाकर इन्वायरमेंट लाइट को थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हो, सी ऐसे थोड़ा सा रोटेशन वगैरह जैसे आपको सही लगते हैं, थोड़ा सा रोटेशन ले लो, सी कुछ ऐसे, फाइन। थोड़ा सा शेडो वगैरह भी आए तो ज़्यादा बेटर दिखेंगे यहाँ पे, तो I think ये शेडो सही है यहाँ पे। एंड then rotation थोड़ा सा लाइट का मैं रोटेट कर देता हूँ जैसा भी चाहिए होगा, राइट। अब इसको मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मेरे जो प्रोडक्ट है ना उसको मैं रोटेट करूँगा लास्ट फ्रेम में, ओके। तो सिंपल सा इसे भी मैं डिलीट कर देता हूँ because animation नहीं चाहिए मुझे लाइट के। तो सबसे फर्स्ट प्रोडक्ट को आप सिलेक्ट कर लो, यहाँ पे चले जाओ आप अपने बॉस वाले पे, राइट। एंड then rotation आप क्या करो, जेड रोटेशन स्टार्टिंग में यहाँ पे रहेगा, क्लिक कर दो एंड then चले जाओ थ्री रोटेशन, थोड़े से आपको ऐसे रोटेट कर देना है, फाइन, दैट्स इट. तो ये रोटेशन मुझे चाहिए यहाँ पे, कुछ ऐसे रोटेट होकर आएंगे। एंड then even तो अगर आपको लाइट को भी एनिमेट करना है तो कर दो, लास्ट में लाइट हमारा कुछ ऐसे आ जाएगा, फाइन, सी कुछ ऐसे, फाइन। तो ये हो गया हमारा आज का animation. एंड then even तो आप इसके ऊपर टेक्स्ट वगैरह भी अप्लाई कर सकते हो, टेक्स्ट लिखो, एनिमेशन करो, मैं नहीं बता रहा हूँ because आपकी बहुत बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम हो जाएंगे। एंड then अपने अकॉर्डिंग आप टेक्स्ट वगैरह अप्लाई कर सकते हो, सी।
No way.
I hope कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी और आपने कुछ नया सीखा होगा। तो इस तरह से आप थ्री डी ऑब्जेक्ट को लेकर एडवर्टीजमेंट बना सकते हैं विदाउट एनी सी जी आई ना camera tracking, without without camera tracking कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ थ्री डी ऑब्जेक्ट चाहिए। एंड then बहुत ही ईजी वे में आप एनिमेशन बना सकते हो या एडवर्टीजमेंट बना सकते हो अपने After Effects में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड then अपना प्यार इसी तरह से बरकरार रखें। मिलते हैं हम लोग After Effects के न्यू वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।